जो औरुनाचल प्रदेश में फ्रॉंटियर हाइवे रस्ता बनने वाला है ये भारत का इतिहास में सबसे कठीन वाला, सबसे टफ और सबसे बड़ा सिंगल प्रोजेक्ट में से एक है हमने कई साल पहले लगबग 20 साल पहले ये सपना देखा था कि औरुनाचल का बॉर्डर एरिया में हाइवे बनेगा लेकिन आज जब सपना पूरा हो रहा है तो मुझे लगता है कि सब का योगदान चाहिए है मुझे सुनाई दे रहा है कि land compensation के नाम में जो measurement alignment कर रहा है वहाँ में problem शुरू हो गया है ऐसा होगा तो सपना तूट जाएगा जैसे trance और नाचल में भी कई जगा में land compensation का वज़ा से कितना साल देले हो गया 2015 में पूरा हम लोगों ने सेंक्शन करके पैसा रिलीस भी हो गया लेकिन रस्ता बनाने में इतना टाइम लगा जहां कंपेंसेशन का इशू नहीं बना वहां रस्ता जल्दी बन गया और जहां कंपेंसेशन का इशू आ गया वहां रस्ता बनाने में सेंक्शन हो चुका है कितना हजार करोड लगबग 40 हजार करोड का असपास इतना प्रोजेक्ट आने वाला है इसको क्रिपाए करके सिविल सोसाइटी के लोग हमारे वहां के लोकल MLA पंचायत और जितने भी वहां जो यूथ है सब तालमेल करके कोई भी हमारे अरुनाचल प्रदेर्स फ्रॉंटियर हाइवे को डिश्टाप नहीं होना दिना है कोई भी इसमें प्रॉब्लम क्रियत नहीं करना है यह एंशूर करना है नहीं तो इतना बड़ा हमारा सपना टूट जाएगा और रस्ता बनाने में 10-20 साल लग जाएगा तो फिर मजा नहीं आएगा इसलिए मैं फिर से हाथ जोर करके सबको मैं अपिल करना चाहता हूं कि रस्ता को बनाने के लिए सब लोग मिलकर के योगदान करें